मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में दुनिया का सबसे बड़ा हीमोफीलिया उपचार केंद्र किस शहर में बना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम की दृष्टि से कि Rajasthan में दुनिया का सबसे बड़ा हीमोफीलिया उपचार केंद्र किस सिटी के अंदर है? तो ये जयपुर के अंदर है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, थेराकेम रिसर्च मेडिकल प्लांट का आरंभ राज्य के किस जिले में और कब हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। थेराकेम रिसर्च मेडिकल प्लांट का जो आरंभ है Rajasthan के किस जिले में और कब किया गया? तो ये जयपुर के अंदर किया गया था 2016 के अंदर, 19 अप्रैल 2016 डेट भी आपको याद रहनी चाहिए, तो जयपुर में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, आयुर्वेद विज्ञान द्वारा स्वस्थ जीवन शैली अभियान कब प्रारंभ किया गया? आयुर्वेद विभाग द्वारा स्वस्थ जीवन शैली अभियान जो है कब प्रारंभ किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग उत्तर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कॉमेंट कीजिएगा। तो स्वस्थ जीवन शैली अभियान जो कि 2017 में 18 अप्रैल 2017 को इसका प्रारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं, Rajasthan में किस मुगल शासक ने जजिया कर को हटा दिया था? यह प्रश्न एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है कि Rajasthan के अंदर किस मुगल शासक ने जजिया कर को हटाया था? तो अकबर ने हटाया था। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में सबसे अधिक कृषि उपज मंडियां किस जिले में है? Rajasthan राज्य में सबसे ज़्यादा कृषि उपज मंडियां जो कि किस जिले के अंदर है? दौसा, कोटा, सिरोही या बांसवाड़ा? जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो कोटा के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, विश्व का सबसे बड़ा सती माता का मंदिर Rajasthan के किस जिले में स्थित है? विश्व का सबसे बड़ा सती माता का मंदिर Rajasthan के किस जिले के अंदर है? तो ये झुंझुनू के अंदर है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं, Rajasthan में चौहानों का सर्वाधिक विस्तार किस शासक के काल में हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि Rajasthan में चौहानों के जो सर्वाधिक विस्तार है वो किसके शासनकाल के अंदर हुआ था। और वीडियो के अंदर में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जाएगा, उसका भी आप लोग उत्तर जरूर ट्राई कीजिएगा।
तो विग्रहराज चतुर्थ के जो है शासन के अंदर चौहानों का सबसे ज़्यादा विस्तार हुआ था। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं, Rajasthan में प्रसिद्ध बिजोलिया के किसान आंदोलन का जो नेतृत्व वो किसने किया था? ये प्रश्न में एग्जाम में कई बार पूछा गया है। Rajasthan के बिजोलिया और बेगू किसान आंदोलन बहुत फेमस रहे और इस पर एग्जाम में कई बार क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं बिजोलिया के किसान आंदोलन का जो नेतृत्व वो किसने किया था? विजय सिंह पथिक। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 9 की बात करते हैं, Rajasthan की प्रसिद्ध भगत कवित्री मीरा के पति का क्या नाम था? मीरा के पति का नाम आपको बताना, यह प्रश्न में एग्जाम में पूछा गया है। तो कुमार भोजराज इसका सही उत्तर रहेगा, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं, Rajasthan के किस लोक देवता को चार हाथों वाला देवता के रूप में पूजा जाता है? Rajasthan के किस लोक देवता को चार हाथों वाले देवता के रूप में पूजा जाता है? मल्लीनाथ जी, वीर कल्ला जी, वीर फतेह जी या रामदेव जी? जल्दी से आप लोग उत्तर बताइएगा। तो वीर कल्ला जी को चार हाथों वाले देवता के रूप में पूजा की जाती है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 11 की बात करें, Rajasthan में मिर्जा राजा जयसिंह को मिर्जा राजा की पदवी किसने दी थी? Rajasthan के अंदर मिर्जा राजा जयसिंह को मिर्जा राजा की पदवी किसने दी थी? औरंगजेब, जहांगीर, शाहजहां या अलाउद्दीन? जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। तो शाहजहां ने जो है मिर्जा राजा की पदवी दी थी। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 12 की बात करें, Rajasthan राज्य में हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य उद्देश्य क्या था? राज्य में हल्दी घाटी युद्ध के पीछे अकबर का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो राणा प्रताप को अपने अधीन करना उसका एक प्रमुख टारगेट रहा था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 13 की बात करें, Rajasthan राज्य का अबुल फजल किसको कहा जाता है? Rajasthan राज्य का अबुल फजल एग्जाम में ये प्रश्न बन चुका है कि सीधा सा प्रश्न बनेगा कि अबुल फजल किसे कहा जाता है, तो इसका सही उत्तर रहेगा मुहणोत नैन्सी को। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 14 की बात करें, Rajasthan में गोकुल भाई भट्ट किस प्रजामंडल से संबंधित थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Rajasthan जीके के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको डेली Rajasthan जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहेंगे। तो Rajasthan में गोकुल भाई भट्ट किस प्रजामंडल से संबंधित है? सिरोही प्रजामंडल, सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करें, वर्तमान भारत में कुल अभ्रक उत्पादन में Rajasthan राज्य का कौन सा स्थान है? वर्तमान भारत के अंदर कुल टोटल अभ्रक उत्पादन के दौरान जो है Rajasthan का क्या स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या पांचवा? तो पूरे भारत के अंदर जो है अभ्रक उत्पादन में Rajasthan का तीसरा रैंक है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 16 की बात करें, Rajasthan में जयपुर शहर की स्थापना कब की गई? Rajasthan के अंदर जयपुर शहर की जो स्थापना वो कब की गई? एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है, इजी क्वेश्चन है लेकिन फिर भी आपको याद होना चाहिए। तो 1727 ईस्वी के अंदर जयपुर शहर की स्थापना हुई थी। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, Rajasthan में बिहारी सतसई की रचना किस शासक के शासनकाल में हुई थी? बिहारी सतसई जो कि बहुत प्रसिद्ध है और इसकी जो रचना है वो किसके शासनकाल में हुई थी? तो मिर्जा राजा जयसिंह के शासनकाल में। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, निम्न में से वृहत Rajasthan का प्रधानमंत्री कौन था? इनमें से वृहत Rajasthan का प्रधानमंत्री कौन था? देखते हैं कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। माणिक्यलाल वर्मा, गोकुल भाई भट्ट, हीरालाल शास्त्री या सागरमल गोपा। तो इसका सही उत्तर रहेगा हीरालाल शास्त्री, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, Rajasthan जोधपुर के कौन से राजा जो अपनी रियासत को स्वतंत्र इकाई रखना चाहते थे? Rajasthan जोधपुर के कौन से राजा थे जो अपनी रियासत को एक स्वतंत्र अलग रखना चाहते थे? राजा हनु सिंह, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, Rajasthan में अकबर ने राजपूतों के साथ विवाह करते हुए कौन सी नीति अपनाई थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Rajasthan में अकबर ने जो है राजपूतों के साथ विवाह करने के दौरान जो कौन सी नीति अपनाई गई थी? तो सुलह कुल की नीति अपनाई थी। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, Rajasthan में सबसे पहले क्रांति की शुरुआत किस स्थान से हुई थी? Rajasthan के अंदर सबसे पहले जो है क्रांति की शुरुआत है वो कहाँ से हुई थी, किस स्थान से हुई थी? ये प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो नसीराबाद से, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें, Rajasthan में माणिक्यलाल वर्मा को कहाँ का प्रधानमंत्री बनाया गया था? Rajasthan के अंदर माणिक्यलाल वर्मा को कहाँ का प्रधानमंत्री बनाया गया था? तो संयुक्त Rajasthan संघ का प्रधानमंत्री बनाया गया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा, वृहद Rajasthan इसका गलत रहेगा। ठीक है, संयुक्त Rajasthan संघ का जो है माणिक्यलाल वर्मा को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, रणथंभौर के चौहानों का संस्थापक कौन था? रणथंभौर के चौहानों का संस्थापक था गोविंद राज, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें, प्राचीन Rajasthan में मेवाड़ व अंग्रेजों के बीच में संधि कब हुई थी? प्राचीन Rajasthan में मेवाड़ व अंग्रेजों के बीच में जो संधि हुई थी वो हुई थी 1818 ईस्वी के अंदर। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की, Rajasthan में कौन सी खनिज को हरी अग्नि कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। Rajasthan के किस खनिज को हरी अग्नि कहा जाता है? तो पन्ना को हरी अग्नि कहते हैं। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो अभी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajasthan में मेवाड़ के किस शासक का काल स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहलाता है? मेवाड़ के किस शासक का जो काल है वो शासन काल है स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहलाता है? महाराणा उदय सिंह, महाराणा सांगा, महाराणा कुंभा या महाराणा स्वरूप सिंह। सही उत्तर आपको कमेंट में देना है, देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं। और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट हो, कोई राय या सुझाव देना हो, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर हमारा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। डेली Rajasthan जीके के ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में जो घंटी बनी है उसको दबा लीजिएगा, क्योंकि Rajasthan जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो अगर आप लोग देखते रहेंगे तो ये समझ लीजिए कि पर वीडियो आपके 1 से 2 क्वेश्चन आराम से एग्जाम में पढ़ सकते हैं, यानी आपके 2 से 4 नंबर पक्के हो सकते हैं। हमारे सारे वीडियो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के जरूर देखिएगा। तो best of luck and thank you.